हे व्हाट्सअप गाइस, कैसे आप सभी लोग। Welcome to another video of the car man. तो गाइस यार आज की इस वीडियो में हम Yamaha Aerox 155 के ऊपर बात करेंगे। असल में मेरा एक सब्सक्राइबर इस स्कूटर के ऊपर एक वीडियो बनाने के लिए मुझे कहा था और मैंने इसी टॉपिक के ऊपर एक वीडियो बनाया। चलिए जल्दी से इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो गाइस यार सबसे पहले हम इसकी इंजन के बारे में आते हैं। इसमें आपको 155 cc liquid cooled single cylinder fuel injected engine मिलेगा और ये स्कूटर सिर्फ थाईलैंड और इंडोनेशिया में ही आपको दिखेगा। इंडिया में अभी भी ये स्कूटर लॉन्च नहीं हुआ है और Yamaha के तरफ से कुछ भी नहीं कहा गया है कि कब ये इंडिया में लॉन्च हो जाएगा। ये स्कूटर में आपको 155 सीसी इंजन मिलेगा जो कि इंडिया में कोई भी स्कूटर में अभी तक अवेलेबल नहीं है और इस स्कूटर में आपको 4 स्ट्रोक इंजन मिल जाएगा। चलिए अब हम पावर और टॉर्क के बारे में बात कर लेते हैं। ये स्कूटर 8000 आरपीएम पर 15 पीएस पावर और 6500 आरपीएम पर 13.9 एनएम टॉर्क जनरेट कर सकता है। इस डायमेंशंस को आप अपने स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। चलिए अब हम टॉप स्पीड के बारे में बात कर लेते हैं। ये स्कूटर का टॉप स्पीड है 125 किमी पर आवर और सीट हाइट इसका है 790 mm। 5.1 इंच और 5.5 इंच के जो व्यक्ति है वो स्कूटर को आराम से चला सकते हैं। चलिए अब हम टायर्स के बारे में बात करते हैं। इस स्कूटर में आपको 14 इंच के फ्रंट टायर्स और रियर टायर्स मिल जाएंगे। लुक्स वाइज देखा जाए तो इसमें आपको फुल्ली एलईडी लाइट्स मिल जाएंगे और फुल्ली डिजिटल मीटर मिल जाएगा। चलिए अब हम स्कूटर के एक प्रीमियम फीचर के बारे में बात कर लेते हैं। स्कूटर में आपको side stand cut off function मिलेगा, मतलब कि जब तक आपका साइड स्टैंड मिट्टी में रहेगा तब तक स्कूटर का इंजन ऑन नहीं होगा। ये एक प्रीमियम फीचर है जो कि इंडिया में किसी भी स्कूटर पे अब तक अवेलेबल नहीं है। चलिए अब हम ब्रेकिंग्स के बारे में बात कर लेते हैं। इस स्कूटर में आपको फ्रंट में डिस्क ब्रेक और रियर में ड्रम ब्रेक्स मिलेंगे और सिंगल चैनल एबीएस भी इस स्कूटर पर कंपनी की तरफ से ऑफर किया जाएगा। चलिए अब हम माइलेज के बारे में बात कर लेते हैं। इस स्कूटर में आपको 35 टू 40 के एम पी एल का माइलेज मिल जाएगा। ये स्कूटर अभी भी इंडिया में अवेलेबल नहीं है, पर मुझे लगता है कि 2021 में, मतलब कि इसी साल ये स्कूटर इंडिया में आ जाएगा, क्योंकि इस स्कूटर को ऑटो एक्सपो में भी दिखाया गया था। और इंडिया में आने के बाद इस स्कूटर का मिनिमम प्राइस होगा 65,000 और मैक्सिमम प्राइस होगा 70,000 अप्रॉक्सीमेट। चलिए आज की इस वीडियो में तो बस इतना ही। जल्दी ही मिलते हैं हम किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। और इस वीडियो को एक लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।